नमस्कार दोस्तों, welcome back to my channel. Searching for new smartphone under 15,000, then आप सही जगह आए हो दोस्तों। 15,000 का जो सेगमेंट है वो अभी बहुत पॉपुलर हो चुका है, तो हम आपके लिए लाए हैं कुछ स्मार्टफोन्स जो इस सेगमेंट के अंदर बहुत अच्छा परफॉर्म करते हैं, अच्छे अच्छे फीचर्स के साथ आते हैं, जैसे कि पावरफुल प्रोसेसर, डिस्प्ले, कैमरा और 5G जैसे फीचर्स के साथ आते हैं। चलिए तो फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं दोस्तों। हमारे लिस्ट में 5th number पे आने वाला स्मार्टफोन है सैमसंग का M13। बहुत बढ़िया स्मार्टफोन है ये दोस्तों। रिसेंटली जुलाई में ही लॉन्च हुआ है ये फ़ोन और decent 5G device for budget buyers. चलिए फिर उसके कुछ की फीचर्स जान लेते हैं। इसमें आपको 6.5 इंच का फुल HD plus display मिलता है, 90 Hz refresh rate with Corning Gorilla Glass 3 के प्रोटेक्शन के साथ। इसका सेकंड फीचर है डायमेंसिटी 700 प्रोसेसर। इसमें आपको 5000 mAh की बैटरी मिलती है, वो भी 15 वाट फास्ट चार्जिंग के सपोर्ट के साथ। इसमें आपको 5G connectivity 11 band के सपोर्ट के साथ मिलती है। कैमरा के बात करें तो इसमें आपको ड्यूअल कैमरा सेटअप मिलता है, जिसमें से एक है 50 मेगापिक्सल और दूसरा है 2 मेगापिक्सल। उसी के साथ फोन में 5 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिलता है। इसमें आपको ड्यूअल सिम कार्ड के साथ माइक्रो SD card का सपोर्ट अलग से मिलता है। ये फ़ोन 4 GB RAM और 64 GB storage के साथ आता है। इस फ़ोन की प्राइस है 13,999 रुपये। हमारे लिस्ट में 4th number पे जो आता है वो है Vivo T1 5G smartphone. चलिए तो फिर उसके कुछ की फीचर जान लेते हैं। इस फ़ोन का फर्स्ट फीचर है इसका 6.5 इंच का फुल HD plus 120 Hz का डिस्प्ले। सेकंड है इसका प्रोसेसर, जो कि है स्नैपड्रैगन का 695 5G processor. Third feature की बात करूँ तो वो है इसकी 5000 mAh की बैटरी। नेक्स्ट फीचर की बात करूँ तो वो है इसका 5G support. इसका अगला फीचर है कैमरा का, जिसमें आपको मिलता है ट्रिपल कैमरा सेटअप, जिसमें फर्स्ट है 50 मेगापिक्सल का वाइड एंगल, सेकंड है 2 मेगापिक्सल का मैक्रो और थर्ड है 2 मेगापिक्सल का डेप्थ कैमरा सेंसर। उसी के साथ हमें सेल्फी कैमरा मिलता है, वो है 16 मेगापिक्सल का। इसका अगला फीचर है इसका स्लिम डिज़ाइन। इसके नेक्स्ट फीचर की बात करूँ तो वो है इसकी मल्टी लेयर कूलिंग सिस्टम, जो कि इस फ़ोन को ठंडा रखने में काम में आती है। इसका 4 GB RAM 128 GB storage का वेरिएंट 14,990 में मिल जाएगा। लिस्ट में थर्ड नंबर पे जो फ़ोन आता है वो है Realme का Realme Narzo 50। मेरी मानो तो ये गेमिंग के लिए बहुत ही अच्छा फ़ोन है। चलिए तो फिर उसके भी की फीचर जान ही लेते हैं।
इसका फर्स्ट फीचर है इसका 6.6 इंच का full HD plus display with 120 Hz refresh rate. Second आता है इसका MediaTek का Helio G96 का प्रोसेसर। थर्ड फीचर है इसकी 5000 mAh की बैटरी, प्लस इसमें आपको 33 वाट डार्ट चार्जर का सपोर्ट मिलता है। बाद में इसके कैमरा फीचर्स की बात करूँ तो इसमें आपको मिलता है 50 मेगापिक्सल, 2 मेगापिक्सल, 2 मेगापिक्सल का triple camera setup. Front camera की बात करूँ तो आपको मिलता है 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा। नेक्स्ट फीचर की बात करूँ तो इसमें आपको ड्यूल सिम कार्ड के साथ माइक्रो SD card का सपोर्ट अलग से मिलता है। इसके रैम और स्टोरेज की बात करूँ तो इसमें मिलता है 4 GB RAM और 64 GB storage का सपोर्ट। अगर इस स्मार्टफोन की प्राइसिंग की बात करो तो ये आपको 12,000 से 13,000 के बीच में मिल जाएगा। सेकंड नंबर का फ़ोन है वो है मोटो का G52। इस फ़ोन की खासियत है इसकी साउंड क्वालिटी और इसका डिस्प्ले। चलिए तो फिर जान लेते हैं इस फ़ोन के फीचर्स के बारे में। फर्स्ट फीचर है इसका 6.6 इंच का 90 हर्ट्ज का OLED display. OLED panel की वजह से इसका डिस्प्ले बहुत ही क्रिस्प एंड क्लियर दिखता है। इसका सेकंड फीचर है इसका प्रोसेसर, वो आता है स्नैपड्रैगन की तरफ से स्नैपड्रैगन 680। थर्ड आती है इसकी 5000 mAh की बैटरी। इस फ़ोन को बेस्ट साउंड क्वालिटी प्रोवाइड करता है वो है इसका डॉल्बी एटमॉस स्टीरियो स्पीकर्स का फीचर। उसके वजह से sound clarity crisp and clear है। कैमरा की बात करूँ तो इसमें आपको मिलता है ट्रिपल कैमरा सेटअप, जिसमें है 50 megapixel plus 8 megapixel plus 2 megapixel camera setup. इसी के साथ फ्रंट में हमें 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा सेटअप मिलता है। ये फ़ोन स्लिम और लाइट होने के कारण इसका वेट सिर्फ 169 ग्राम्स है। ये फ़ोन बहुत ही लाइट वेट होने की वजह से इसे कैरी करने में आसानी होती है। लॉन्ग ड्यूरेशन के टास्क आप इससे इजीली कर सकते हो। स्टोरेज और रैम की बात करें तो इसमें हमें 4 GB RAM और 64 GB storage मिलता है। प्राइसिंग की बात करो तो ये हमें ऑनलाइन 14 से 15 हज़ार में मिल जाता है। और फाइनली नंबर 1, हमारी लिस्ट में नंबर 1 का फ़ोन है Poco M3 Pro। It is very affordable phone with powerful performance and good looking design with 5G connectivity. चलिए तो फिर इसके कुछ की फीचर जान लेते हैं। इस फ़ोन का फर्स्ट फीचर है 6.5 inch full HD plus display with 90 Hz refresh rate. इसी के साथ हमें इसमें कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 3 का सपोर्ट भी दिखाई देता है।
Coming to the next feature is processor, जो कि हमें डायमेंसिटी 700 का प्रोसेसर मिलता है। ये प्रोसेसर Poco M3 Pro को बहुत ही पावरफुल परफॉर्मेंस प्रोवाइड करता है। इस फ़ोन का थर्ड फीचर है इसकी 5000 mAh की बैटरी, जो 18 वोल्ट फास्ट चार्जिंग के सपोर्ट के साथ आती है। अगला फीचर है इसकी 5G connectivity, जो कि दोनों सिम में मिलती है। चलिए इसके नेक्स्ट फीचर के बारे में जानते हैं। अगर कैमरे का बात करूँ तो इसमें हमें ट्रिपल कैमरा सेटअप मिलता है, जिसमें 48 मेगापिक्सल वाइड एंगल कैमरा, 2 मेगापिक्सल का मैक्रो और 2 मेगापिक्सल का डेप्थ कैमरा मिलता है। इसके साथ ही हमें 8 मेगापिक्सल का फ्रंट फेसिंग कैमरा मिलता है। नेक्स्ट फीचर की बात करूँ तो इसमें हमें मिलता है 360 डिग्री एम्बिएंट लाइट सेंसर। और रैम और स्टोरेज की बात करूँ तो हमें मिलता है 4 GB RAM और 64 GB storage. Pricing की बात करूँ तो ये फ़ोन हमें 14,990 रुपये में मिलता है। सभी फ़ोन के बाइंग लिंक्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन किए हुए हैं। तो ये थी top 5 smartphones under 15,000। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूले और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। Thank you.